थोड़ी देर के लिए। एंग्लो ईस्टर्न में क्या होता है कि मैथमेटिक्स पहले पूछा जाता था अच्छा खासा इलेवन ट्वेल्थ का, बट अभी कोई मैथमेटिक्स जैसी चीज़ नहीं है। ये बेसिकली क्या पूछते हैं, एप्टीट्यूड ही पूछ रहे होते हैं। जैसे क्वेश्चन तुम देखोगे तो तुम्हें समझ में आ जाएगा। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इस क्वेश्चन को देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है कि one by x plus four by five x equal to two upon x plus five. तो बोलेगा कि बताओ एक्स क्या है। अब ये क्वेश्चन कोई ऐसा नहीं कि इलेवन ट्वेल्थ का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत आसान सा नाइन्थ टेंथ का क्वेश्चन है। कैसे करोगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा तो यस एलसीएम ले लो, ठीक है। अब जब आप एलसीएम लोगे तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव एक्स, यहाँ पे आएगा फाइव, यहाँ पे आएगा फोर, इधर आ जाएगा two upon x plus five, और फिर उसके बाद नाइन अपॉन फाइव एक्स हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा। आंसर बताओ सॉल्व करके, फोर्टी फाइव आ गया ना आंसर। देखो इसका फायदा यह है कि कई बार यही क्वेश्चन आ जाते हैं, इसलिए मैं तुमसे ही आंसर निकलवाऊंगा और तुम्हें याद करवा दूंगा, ताकि अगर ये क्वेश्चन आए तो तुम्हें सोचना ना पड़े, तुम फटाक से आंसर पिक करो और आगे निकल जाओ। गुड, आगे चलते हैं। अब जैसे ये है, यहाँ पे लिखा हुआ है वन फाइव इलेवन, फिर यहाँ लिखा है एक्स, और फिर लिखा है ट्वेंटी नाइन और फोर्टी वन। बोल रहा है कि बताओ एक्स की जगह पर क्या आएगा, उन्नीस। कैसे आएगा उन्नीस? यहाँ पे जो डिफरेंस दिखा वो चार का दिखा, यहाँ दिखा छह का, तो हमने आठ का डिफरेंस लगाया और फिर उसके बाद ऑब्वियसली दस का डिफरेंस आना चाहिए। तो यहाँ पे जब आप नाइनटीन रखोगे तो आंसर मैच कर रहा होगा, ठीक है, समझ में आ जाता है। कई बार डिफरेंस मेथड से ही चल रहे होते हैं। अब जैसे ये है, यहाँ पे सबको दिख रहा होगा, ये लिखा हुआ है G A four H H H B option. कैसे आ रहा है बी ऑप्शन? ठीक है, सब लोग पहला पहला लेटर देखोगे जी एच आई जे, तो के से स्टार्ट, और के से स्टार्ट होने वाला यहाँ पे केवल एक ही है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का काल आ गया। अब ये है, देखो ये फिगर वाले जो डायग्राम होते हैं ना, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। अब वो बोल रहा है कि रेफरेंस फिगर को देखो, आप ध्यान से देखोगे ये 45 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट हो जाता है, फिर 45, अच्छा यहां से 45 डिग्री हुआ, फिर कितना हुआ 135 हो गया, फिर 45, फिर 135, ये कुछ इस तरीके से जा रहा है। पहले 45, फिर 135, फिर 45, फिर 135। तो तुम इसको पूरे को ऐसे देख सकते हो कि हम एक लाइन बना लेते हैं। ये, ये जो पत्ती बनी थी इसके लिए लाइन बनाई, तो ये पत्ती ऐसे बन गई, 45 रोटेट हो गई है, और अब ये पत्ती नीचे आ गई है, मतलब यहाँ से नीचे आने के लिए 135 रोटेट हुई होगी। तो ये कुछ ऐसा हुआ 45, फिर 135, फिर 45, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट आएगा।
जनरली ये वाले क्वेश्चन ऐसे ही किए जाते हैं, छोटे छोटे से क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है among thirty four dozen, thirty four dozen four zero eight pieces of apple, the supplier unknowingly packed four pieces, four pieces of rotten apple. Rotten apple मतलब सड़े हुए सेब जो थे, ठीक है, along with the fresh one, fresh one के साथ में सड़े हुए सेब उसने डाल दिए चार, गलती से। The rotten apples during the transport affected 37 fresh apple. कितनी गहरी बात है यहाँ पे, केवल चार सड़े हुए एप्पल थे, लेकिन जर्नी जो चल रही थी, ट्रैवल जो चल रही थी, उन्होंने सैंतीस, थर्टी सेवन एप्पल को और सड़ा दिया, ठीक है, which started to rot further due to overpacking. अच्छा नहीं, which started to rot further, ये खत्म हो गया। ड्यू टू ओवरपैकिंग, आगे की इंफॉर्मेशन, ओवरपैकिंग की वजह से जो तेरह पीसेस थे वो क्रश हो गए। ओवरपैकिंग की वजह से वो पिचक जाते हैं ना, दब जाते हैं, तो वो क्रश हो गए apple. If the receiver paid only for apples received in fresh intact condition, how many apples did he pay for? 54 सड़ गए, चार तो पहले वो खराब ही थे, उसके ऊपर 37 और खराब हो गए, और ऊपर पैकिंग की वजह से तेरह पीसेस जो थे वो, वो हो गए, गड़बड़ हो गए। ये तुम लोगों को देखने पड़ेंगे यार, ये मैंने वैसे पेपर शेयर कर दिए, तो ये मेडिटेरियन ये चीज वो लोग उसमें भी पूछ लेते हैं इंटरव्यू में भी, तो ये सब याद रख लेना पहले से ही। ये क्वेश्चन देखो, अच्छा ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है। इस क्वेश्चन में क्या है देखो, उसका डायग्राम तुम्हें हो सकता है ज्यादा अच्छी तरीके से दिख ना रहा हो, तो मैं तुम्हें यहाँ दिखा देता हूँ। इसमें से दो सर्कल बना रहा है, ठीक है, और ये दो सर्कल में ये इन दोनों का सेंटर है, दोनों कॉन्सेंट्रिक हैं। ये एक, अ, पॉइंट है पी यहाँ पे, और इस पॉइंट पी से इस पे एक टेंजेंट डाली है इसने ऐसी, ये है पी क्यू, ठीक है, और दूसरे वाले पे टेंजेंट डाली है यहाँ पे, that is I think P R, yes, this is O. ये ओ क्यू जो होगा ऑब्वियसली ये 90 डिग्री पे होगा, ये जो ओ आर होगा ये भी कैसा होगा, ये भी 90 डिग्री पे होगा, और ये शायद इसने दिया हुआ है 4, ये दिया हुआ है, अ, 2, और ये वाला ऑब्वियसली 3 ऐसा दिया हुआ। वो 3 दिख नहीं रहा है लेकिन वो है 3, ये 3 जैसा दिख नहीं रहा लेकिन ये 3 ही है। तो वो बोल रहा है कि पी आर, पी आर मतलब ये, ये वाली लेंथ कितनी होगी ये निकालनी है अपने को। पाइथागोरस थ्योरम लगेगी, ये 4 3 है तो ये ऑब्वियसली 5 हो जाएगा। अब यहाँ फिर से पाइथागोरस थ्योरम लगेगी तो क्या आएगा, रूट ओवर 5 स्क्वायर।
तो ये आ जाएगा रूट ट्वेंटी वन ठीक है? या जिनका भी एग्ज़ाम है ट्वेंटी नाइन्थ को, वो सारे लोग इसको याद कर लेंगे अच्छी तरीके से कि क्या क्या आंसर आ रहे हैं, क्योंकि कभी कभी ऐसे ही क्वेश्चन आ जाते हैं। देखो, अभी तक क्या हो रहा था, ये सीक्रेट वैसे लगभग सभी लोगों को पता है, सात आठ पेपर है उनके पास, वही पेपर वो जंबल करके या उसी के क्वेश्चन जंबल कर करके नया पेपर बना करके दे देते हैं, ठीक है? अगर इस बार वो ना जाग गए हो तो इस बार भी वैसे ही करेंगे, और अगर जाग भी गए होंगे तो भी क्वेश्चन तो तुम्हें ऐसे ही मिलने वाले हैं, ऐसे मतलब इससे डिफ़िकल्ट लेवल नहीं मिलेगा, इसी लेवल का मिलेगा। तो दो चीजें हैं, एक तो ये कि जितने पेपर हम सॉल्व करेंगे, अगर तुम्हारा लक बहुत अच्छा हुआ तो उसी में से तुम्हारे पास क्वेश्चन आ जाएँगे। दूसरा, अगर लक खराब हुआ तो उसके जैसे क्वेश्चन आ जाएँगे। तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अपने टैलेंट पे भरोसा करके जाना, चीटिंग पे भरोसा मत करके जाना। ये रट तो लो ही, लेकिन फिर भी मैंने इतने दिनों से, पिछले आठ दस दिन से जो क्लासेस लगवाई हैं कुलदीप सर की, वो इसीलिए लगवाई थी कि आपका जो एप्टीट्यूड वाला पोर्शन है वो थोड़ा और स्ट्रांग हो जाए, ठीक है। ये क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ सिक्स फाइव सिक्स वन, फिर लिखा है एटी वन, फिर लिखा है एक्स, फिर लिखा है थ्री ट्वेंटी सेवन। वो ट्वेंटी सेवन कैसे आ रहा है? थ्री का स्क्वायर, फिर नाइन का स्क्वायर, फिर एटी वन का स्क्वायर, नाइन आएगा। अब देखो जैसे ये है क्वेश्चन, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स इक्वल टू गुड, मतलब तुम लोगों ने ट्राई कर लिया है, इसका मतलब ये है, लेकिन फिर भी मैं बताऊँगा <laughs> जिसने भी ट्राई नहीं किया है, जिन्होंने ट्राई कर रखा हो तो फटाफट बता देंगे सर ये इसका आंसर है। लेकिन ये क्वेश्चन क्या, ये मैंने वैसे इस तरीके के पेपर पहले भी सॉल्व करवाए हैं, हाँ घुमा के बनाया एग्जैक्टली। ये क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का क्वेश्चन बोला जा सकता है, लेकिन मुझे लगता है ये भी टेंथ क्लास में पूछ लेते हैं इस तरीके। करने का तरीका क्या है, आप एक्स बाई ए लिखोगे तो आ जाएगा कॉस क्यूब थीटा, ठीक है। तो यहाँ से जब आप कॉस थीटा निकालोगे तो कॉस थीटा का वैल्यू क्या आएगा, x by a whole power one by three. In the same way जब हम वाई बाई बी निकालेंगे तो वाई बाई बी क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा साइन क्यूब थीटा। तो जब हम यहाँ से साइन थीटा निकालेंगे तो यहाँ से साइन थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, y by b whole power one by three. ये दोनों आ गए। अब हमें क्या करना होता है, हमें पता है cos square theta plus sine square theta क्या होता है, वन। तो अगर मैं cos square theta plus sine square theta equal to one करना चाहता हूँ, कॉस थीटा की जगह ये और साइन थीटा की जगह ये डालूँगा तो पावर टू बाई थ्री में आ रही होगी और आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। Is that clear? ये ऐसा क्वेश्चन आईएमयू में भी पूछा जा सकता है तुमसे, इसी तरीके का क्वेश्चन। तुम देख रहे हो तीन स्टेप में क्वेश्चन खत्म हो गया, देखने में बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, तीन स्टेप का है question. Tidal currents are driven by Bob rented at A's auto for sixty dollar per day. A कोई एक इंसान है, बॉब ने उसका ऑटो रेंट किया और कितना पैसा देने वाला है वो? सिक्सटी डॉलर देने वाला है हर दिन, और प्लस 0.25 पर माइल, मतलब वो दिन का तो खर्चा अलग है ही है, लेकिन जितने माइल वो चलेगा उसके लिए उसको कितना देना, 0.25 dollar. If he rented for three days and was charge two zero six dollar, तीन दिन के लिए अगर उसने लिया है तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर तीन दिन के लिए लिया तो 180 डॉलर तो उसके वैसे ही हट गए होंगे, ठीक है ना, इतने डॉलर तो उसने पहले ही हटा दिए। अब बचे कितने, 206 में से, तो 26 डॉलर जो है वो ही उसने यूज किया है किस चीज के लिए, डिस्टेंस के लिए, कि वो कितना डिस्टेंस चला है, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि बताओ कितना डिस्टेंस चला होगा, तो एक मील के लिए कितना जाना पड़ता है, पॉइंट टू फाइव रुपीज लग, मतलब पॉइंट टू फाइव डॉलर लग रहा है, तो 26 डॉलर कितने के लिए लग रहा होगा, तो 26 डिवाइडेड बाय 0.25 करोगे, यहाँ से दो जीरो लगा दो, बता दो आंसर क्या आ रहा है, ठीक है।